अब हम similarly अपना 3rd part करेंगे, 3rd method 3rd method क्या कहता है, कि let us suppose कुछ ऐसा circuit है ठीक है, और M और N के बीच में हमको निकालनी है, net resistance अब यहाँ पर अगर देखें, तो M और N को जो line joining है, it is not the axial symmetry ठीक है, लेकिन क्या है कि यह जो line है this is perpendicular to the axial symmetry यहाँ पर axial symmetry क्या क्या हो सकती है एक तो यह वाई line, एक यह वाई line क्योंकि इसी पर resistance है, तो जितना इधर है, उतना इधर है तो यह दोनों lines नहीं सकती है अब जो line joining M और N है if that is perpendicular to the axial symmetry then all the points lying on the axial symmetry will be at equipotential that means कि अगर मैं इसको 1, 2 और 3 mark करूँ तो यह तीनों points equipotential है that means कि 1 से 2 में कोई current flow नहीं करेगा 2 से 3 में भी कोई current flow नहीं करेगा तो मैं इन दोनों resistance इसको हटा सकता हूँ यह हटा दिया मैंने अब यह R यह R है, यह R है, यह R है यह 2R हो गया टोटल कितना हो गया 2R यह भी resistance से series में हो गई यह भी कितनी हो गई 2R यह भी resistance से series में यह भी 2R अब यह तीनों parallel में आप राम से निकाल सकते हैं है यह राम से ताइब यह राम से निकाल से निकाल अपाल सकते हो गए है